आज हम बनान जा रहे हैं क्रीमी वाइट शॉस पास्ता यह हमने तेल लिया है अब इसमें हम मैदा डाल रहे हैं यह देखिए मैदा को अच्छे से मैल करेंगे इसमें कुछ लोग बोलते हैं कि वह लॉम्स ऐसी बने रहते हैं लेकिन उस्पून से अगर हम करेंगे तो इसमें यह अच्छे से मिक्स हो जाता है इसमें हम हमों ठोड़ा थोड़ा करके मिल्क अड़ करेंगे एक्दम से नहीं अबात HIS नहीं ओने ना में जिससे कि यह जुद्ब से यहaaaa जाएं कि यह देखिए इसकी कंसिसर सी देखिए कितनी है अच्छे से मैल्ट हो चुकी है मैदा इसमें अच्छे से घूल चुका है अब इसमें हम और गेनो मिक्स करेंगे आप चाहे तो इसमें चिली फ्लेक्स भी एड़ कर सकते हैं मेरे पास वह एवलेबल नहीं है इसलिए म मैं पास्ते के हिसाब से मेरी ग्रेवी थोड़ी ज्यादा है यह हो गया हमारा वाइट सॉस क्रीमी पास्ता रेड़ी यह कितना जूसी है देखिए आप बताइए आपको वाइट सॉस पास्ता पसंद है या रेड सॉस पास्ता